नमस्कार दोस्तों, the Exam Hacker चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग UP PCS के 2019 में जो Geography optional paper 1 में जो क्वेश्चन पूछे गए थे उसको हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। अभी तक हम लोग ने 5 क्वेश्चन को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। जो 3 क्वेश्चन थे जियोमॉर्फोलॉजी से रिलेटेड थे और 2 क्वेश्चन क्लाइमेटोलॉजी का पार्ट था, और आज हम लोग जो छठा क्वेश्चन है वो भी क्लाइमेटोलॉजी का पार्ट है, उसको यहाँ पे हम लोग स्टडी करने वाले हैं, डिस्कशन करने वाले हैं। तो आज का क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। यह है tropical cyclone के बेसिस पे एक क्वेश्चन है। इसमें पूछा है explain the origin, development and characteristic of tropical cyclone. Hindi में है उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति, विकास और विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। दोस्तों ये 10 नंबर का क्वेश्चन है और 10 नंबर में इतने काफ़ी कुछ पूछ लिया गया tropical cyclone के बारे में। तो इस क्वेश्चन के यदि आप आंसर देते हैं पॉइंट टू पॉइंट तो काफ़ी बेटर रहेगा। बहुत ज़्यादा इस क्वेश्चन में लिखना नहीं है क्योंकि काफ़ी कुछ इस क्वेश्चन में पूछ ही लिया गया है। तो यदि इस क्वेश्चन का आप आंसर अटेम्प्ट करते हैं तो इंट्रोडक्शन पार्ट में 2-3 लाइन आप लिखेंगे और origin में एक पैरा, फिर development में एक पैरा, फिर characteristic में एक पैरा और कंक्लूजन में 1-2 लाइन और एक डायग्राम बना के इसका आंसर आप दे सकते हैं और आंसर बहुत ही बेटर होगा। तो दोस्तों जैसा कि सारे क्वेश्चन में कुछ कीवर्ड्स होते हैं और कीवर्ड्स को यदि आप मेंशन करते हैं तो क्या होता है, वैल-, वैल्यू एडिशन होता है आपका आंसर में और अच्छे मार्क्स आते हैं। तो देख लेते हैं tropical cyclone के कौन-कौन से कीवर्ड्स हैं जो आप आंसर में मेंशन कर सकते हैं। सिर्फ इसी क्वेश्चन में नहीं, और भी क्वेश्चन यदि tropical cyclone के बारे में पूछा गया है, ये सारे कीवर्ड्स को आप ज़रूर मेंशन कीजिएगा। तो पहला है दोस्तों ITCZ। जैसा कि आपको पता है ITCZ का फुल फॉर्म है इंटर tropical convergence zone. ये ऐसा लाइन है जो अर्थ में ड्रॉन होता है और इस लाइन के दोनों साइड से ट्रेड विंड यहाँ पे कन्वर्ज होती है, यानी नदर्न हेमिस्फीयर से जो ट्रेड विंड आती है वो होती है नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन से और सदर्न हेमिस्फीयर से आती है साउथ वेस्ट डायरेक्शन से। तो यहाँ पे कन्वर्जेंस जोन को ही ITCZ बोलते हैं और इसी कन्वर्जेंस जोन में लो प्रेशर एरिया जनरेट होता है और लो प्रेशर एरिया जनरेट होने से ये जो ट्रेड विंड्स हैं दोनों कन्वर्ज हो रही हैं, ये सर्कुलर मोशन करता है और इसी को, इसी से tropical cyclone जनरेट होता है। तो ITCZ रिलेट करता है tropical cyclone से, तो इसको आपको मेंशन करना है। फिर देखो सर्कुलर मूवमेंट होता है और साइक्लोन का, उसको भी आपको मेंशन करना है। फिर ईस्ट टू वेस्ट, एक्चुअली क्या है कि नदर्न हेमिस्फीयर में जो ट्राइप को tropical cyclone का मूवमेंट होता है, मूवमेंट एक होता है सर्कुलर मूवमेंट या और एक होता है हॉरिजॉन्टल मूवमेंट, यानी कि हॉरिजॉन्टल मूवमेंट में east to west northern hemisphere में मूव करता है tropical cyclone और सदर्न हेमिस्फीयर में आपको वेस्ट टू ईस्ट देखने को मिलेगा डायरेक्शन। फिर कोरियालिस फोर्स, कोरियालिस फोर्स क्या करते हैं, विंड की सर्कुलर या डिफ्लेक्शन, विंड की डायरेक्शन चेंज होने में हेल्प करता है, तो इसको भी आपको मेंशन करना है। फिर साइक्लोन के आइज होती हैं, आइज वॉल होती हैं, low pressure, tropical disturbance, tropical depression, tropical storm, ये सारे कीवर्ड्स हैं tropical cyclone का। तो इसी कीवर्ड्स के हेल्प से आप यदि आंसर देंगे तो आंसर बहुत ही अच्छा होगा। तो देख लेते हैं दोस्तों आज का आंसर क्या होगा tropical cyclone के बारे में। तो इंट्रोडक्शन पार्ट में आप tropical cyclone का डेफिनेशन आप लिखेंगे। तो tropical cyclone का डेफिनेशन क्या होता है, तो tropical cyclone क्या होती है, एक डिस्ट्रक्टिव स्टॉर्म्स होती है जो ओरिजिनेट होती है वार्म ओशियन में और विंड्स सर्कुलेट करती है अराउंड लो प्रेशर, यानी कि जो tropical cyclone होती है वार्म ओशियन में ओरिजिनेट होती है और विंड्स का मूवमेंट होता है लो प्रेशर के अराउंड होता है। यदि नदर्न हेमिस्फीयर में बात करें तो नदर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज होता है, यानी कि लो प्रेशर के अराउंड एंटी क्लॉकवाइज में सर्कुलर मोशन होता है। और सदर्न हेमिस्फीयर में लो प्रेशर के अराउंड क्लॉकवाइज डायरेक्शन में स्टॉर्म का मूवमेंट होता है, इस पर फेरल लॉ। तो आप इसको इंट्रोडक्शन पार्ट में लिख सकते हैं, इतना काफ़ी रहेगा tropical cyclone का इंट्रोडक्शन। लेकिन कुछ और एडिशन आप कर सकते हैं कि विंड्स की जो स्पीड होती है लगभग में 119 किलोमीटर पर आवर तक ये मैक्सिमम रीच करती है और इसका जो डेज है यानी कि ड्यूरेशन है वो कुछ दिनों से कुछ वीक्स तक यानी थ्री वीक्स तक रह सकती है, यानी एक दो दिन में भी tropical cyclone ख़त्म हो सकती है और तीन वीक्स तक भी रह सकती है tropical cyclone. और tropical cyclone को बहुत सारे नाम से जाना जाता है डिफरेंट वर्ल्ड में, जैसे यहाँ पे मैंने मेंशन किया है कि साइक्लोन इंडियन ओशियन में यदि ओरिजिनेट होती है तो उसको बोलते हैं साइक्लोन, यदि ये अटलांटिक ओशियन में ओरिजिनेट होती है तो होरिकेन बोलते हैं, और टाइफून इसको बोलते हैं पैसिफिक ओशियन में ओरिजिनेट होती है, और विली विली यदि tropical cyclone originate होती है ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में तो उसको विली विली बोलते हैं। तो एक अच्छा से यदि डायग्राम यदि आप बनाना चाहते हैं tropical cyclone को तो मेरे हिसाब से ये बेटर होगा। यहाँ पे आप देखते होंगे कि देखो tropical cyclone जैसा नाम ही है tropical cyclone, साइक्लोन जो ट्रॉपिकल एरिया में ओरिजिनेट होती है। तो ट्रॉपिकल एरिया जो होती है वो होती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच के एरिया को बोलते हैं ट्रॉपिकल एरिया। लेकिन एक्चुअल में ऐसा फिक्स नहीं है एरिया, क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तो सिर्फ नाम का है कि 23.5 डिग्री नॉर्थ में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हैं, लेकिन मेन जो एरिया डिसाइड करता है ट्रॉपिक एरिया वो था I T C Z. जैसा हम जानते हैं कि सूरज क्या होती है नॉर्थवर्ड मूव करती है और साउथवर्ड मूव करती है, और नदर्न साइड मूव करने से जो आइसोथर्म्स होते हैं वो नदर्न साइड मूव करते हैं सूर्य के चलने के बाद। तो I T C Z जो होती है सूर्य की नदर्न मूवमेंट करने से I T C Z भी नॉर्थ साइड शिफ्ट होती है, और जब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे अर्थ सूरज की जो रोशनी 90 डिग्री पे पड़ती है, उस समय I T C Z जो होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नॉर्थवर्ड पहुंच जाता है, यानी 30 डिग्री के नॉर्थ के आसपास I T C Z पहुंच जाता है। आप देख सकते हैं I T C Z thirty degree के आसपास, और एक स्ट्रेट लाइन नहीं होता है, ये लैंड पे नदर्न की ओर मूव करता है। तो आप देख सकते हैं I T C Z thirty degree पे हो जाता है। और वैसे ही सदर्न हेमिस्फीयर में भी I T C Z जब दिसंबर का मंथ होता है उस समय आप देख सकते हैं कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के साउथ में पहुंच जाता है, यानी 30 डिग्री साउथ तक पहुंचता है। तो tropical cyclone का जो origin होता है उसका एरिया यदि आप देखोगे तो 30 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री साउथ के बीच की एरिया में tropical cyclone ओरिजिनेट हो सकता है, क्योंकि I T C Z जहाँ पे होगा वहाँ पे tropical cyclone ओरिजिनेट होते हैं। तो आप यहाँ पे ऐसे देख सकते हो, जैसे इक्वेटर मार्च के मंथ में इक्वेटर पे I T C Z होता है और अप्रैल में आप देखोगे I T C Z फिर नॉर्थ साइड मूवमेंट करता रहता है और इंडिया के आप देखोगे साउथ साइड में अप्रैल में रहेगा, लेकिन मई में बे ऑफ बंगाल के आसपास I T C Z रहता है। इसलिए ज़्यादातर इंडिया में जो tropical cyclone आते हैं वो मई और जून के आसपास आएंगे, क्योंकि I T C Z यहाँ पे बे ऑफ बंगाल में रहेगा और यहाँ पे लो प्रेशर जनरेट होगा, और लो प्रेशर जनरेट होगा तो I T C Z में क्या होती है कि दोनों साइड से ट्रेड विंड्स यहाँ पे कन्वर्ज होती है और यहाँ पे कोरियालिस फोर्स भी होते हैं। कोरियालिस फोर्स क्या करती हैं, इस ट्रेड विंड्स को सर्कुलर मूवमेंट में चेंज कर देते हैं और यहाँ पे लो प्रेशर जनरेट होता है, इसलिए सर्कुलर मूवमेंट होने लगता है यहाँ पे। तो सर्कुलर मूवमेंट और बहुत सारे क्लाउड फॉर्मेशन होते हैं और यहाँ पे स्टॉर्म्स क्रिएट हो जाता है, तो इसको बोलते हैं tropical cyclone. तो आप देख रहे होंगे कि अब मई में इंडिया में बहुत ज़्यादा आता है और जून में आप देखोगे कि यहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नॉर्थ में जून में पहुँच जाता है। तो यहाँ पे हुरिकेन वगैरह आते हैं अमेरिका साइड में जून के मंथ में। तो जहाँ जहाँ I T C Z होता है वहाँ पे tropical cyclone जनरेट होते हैं। और आप इस डायग्राम में देख सकते हैं हुरिकेन, यहाँ पे मैं नाम दे दिया हूँ, अटलांटिक ओशियन में यदि ओरिजिनेट होते हैं हुरिकेन बोलते हैं, टाइफून पैसिफिक ओशियन में ओरिजिनेट होते हैं बोलते हैं, साइक्लोन इंडियन ओशियन में, विली बिली यहाँ पे आप देख सकते हो ऑस्ट्रेलिया में। और यहाँ पे साइक्लोन जनरली नहीं जनरेट होता, उसका अलग रीजन है, कभी हम लोग अलग क्वेश्चन में इसको स्टडी करेंगे। तो ये रहा दोस्तों एक अच्छा सा डायग्राम tropical cyclone का, आप ऐसे आप अपने आंसर में बना सकते हैं। फिर देखते हैं दोस्तों अब मेन बॉडी पे आते हैं कि अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किया tropical cyclone का इंट्रोडक्शन पार्ट और अलग नेम होते हैं और उनकी स्पीड। अब देखते हैं origin of tropical cyclone, ये एक्चुअली पूछा है इस क्वेश्चन में। तो origin आप बोल सकते हो tropical cyclone का जो origin होता है दोस्तों थर्मल origin होता है, थर्मल origin होता है, ये इंसुलेशन के कारण होता है और ये ओरिजिनेट होता है I T C Z zone के जगह पे और ये ओशियन में ही ओरिजिनेट होता है। तो origin क्या होता है, एक थर्मल origin है और I T C Z zone के नियर होता है और ये ओशियन में ही होता है। जैसा हम लोग देखें कि मई के मंथ में बे ऑफ बंगाल में I T C Z होता है और वहाँ पर लो प्रेशर जनरेट होते हैं और हाई इंसुलेशन के कारण वहाँ पे लो प्रेशर और फिर कोरियालिस फोर्स वहाँ पे होता है। कोरियालिस फोर्स क्या करती है, विंड्स का सर्कुलर मूवमेंट करती है एंटी क्लॉकवाइज एज पर फेरल लॉ, उससे क्या होता है, tropical cyclone जनरेट होता है। तो origin की उत्पत्ति में आप देख सकते हो और इसका development जो है थर्टी डिग्री नॉर्थ और थर्टी डिग्री साउथ के बीच होता है, लेकिन फाइव डिग्री नॉर्थ और फाइव डिग्री साउथ के बीच नहीं होगा क्योंकि कोरियालिस फोर्स वहाँ पे नहीं होती हैं। जैसा कि हमको पता है इक्वेटर पर कोरियालिस फोर्स जीरो होती है और कोरियालिस फोर्स यदि जीरो होगी तो विंड का जो सर्कुलर मूवमेंट होता है वो नहीं होगा क्योंकि विंड्स डिफ्लेक्ट नहीं होंगी। इसलिए एक्सेप्ट फाइव डिग्री नॉर्थ और five degree south, five degree south, आ, इसके अलावा थर्टी डिग्री नॉर्थ और थर्टी डिग्री साउथ के बीच में tropical cyclone कहीं भी ओरिजिनेट हो सकती है जहाँ पे I T C Z होगा। तेरह दोस्तों उत्पत्ति, I hope यहाँ पे उत्पत्ति आपको समझ में आ गई होगी। जहाँ पे I T C Z होगा वहाँ पे उत्पत्ति होगी, लेकिन फाइव डिग्री नॉर्थ और फाइव डिग्री साउथ के बीच के नहीं होगी क्योंकि कोरियालिस फोर्स वहाँ पे जीरो होते हैं, या ड्रम जो लाइन एरिया होती है वहाँ पे नहीं होगी और डोल्ड्रम एरिया पे नहीं होगी, लेकिन tropical cyclone जो होती है थर्टी डिग्री नॉर्थ और थर्टी डिग्री साउथ के बीच होगी। तो ये रहा दोस्तों origin. अब देख लेते हैं development यानी विकास कैसे होता है tropical cyclone का। तो tropical cyclone का फोर स्टेजेज होते हैं विकास, यानी चार स्टेज में विकास होते हैं। जैसा कि आपको न्यूज़ में आप देखते होंगे कि बे ऑफ बंगाल में डिस्टर्बेंस पैदा हो रहा है, बे ऑफ बंगाल में डिप्रेशन अभी हो रहा है, बे ऑफ बंगाल में स्टॉर्म्स हो गए हैं, फिर टैक्लो tropical cyclone जनरेट हो गया, ऐसा आप न्यूज़ में देख रहे होंगे। तो ऐसे स्टेजेज होती है। फर्स्ट स्टेज में क्या होती है कि ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस पैदा होता है उस एरिया में, यानी ओशियन में, जहाँ पे I T C Z होगा, हाई इंसुलेशन होगा। हाई इंसुलेशन होगा तो वहाँ पे क्लाउड का फॉर्मेशन होगा। देखो क्लाउड का फॉर्मेशन होगा तो क्लाउड ऊपर जाएंगी, कंडेंस होंगी और सॉरी वाटर वेपर ऊपर जाएगा और कंडेंस होगा और क्लाउड बनेगा। जो जैसे क्लाउड बनेगा तो यहाँ पे latent heat of evaporation release होगा। Latent heat of evaporation air में जाएगी तो उसको एनर्जी मिलेगी और वहाँ पे कोरियालिस फोर्स यदि प्रेजेंट होगा तो उस एनर्जी को जो विंड जो एयर में एनर्जी मिल रही है उस एनर्जी को वो रोटेट करने लगेगा, ठीक है। तो ऐसे वहाँ पे ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस पैदा होती है जब हाई इंसुलेशन होता है I T C Z के एरिया में और क्लाउड का फॉर्मेशन होता है, latent heat of evaporation air में जाते हैं और एयर को एक मूवमेंट प्रदान करता है। लेकिन यहाँ पे सर्कुलर मूवमेंट अभी नहीं होता है, ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस में सिर्फ क्लाउड का फॉर्मेशन होता है। अब देखते हैं दूसरा स्टेज क्या होती है, ट्रॉपिकल डिप्रेशन, यानी बहुत ज़्यादा लो प्रेशर जनरेट हो जाता है, डिप्रेशन हो जाता है और क्लाउड बहुत ही हाई लेवल तो फॉर्म होने लगते हैं, यानी क्लाउड का जो लेवल होता है वो बहुत ही गहरे हो जाते हैं और यहाँ पे विंड्स का मूवमेंट का स्पीड भी बढ़ जाता है। जैसे स्पीड आपको up to thirty nine miles per hour यहाँ पे हो जाएंगे। और तीसरा स्टेज होती है ट्रॉपिकल स्टॉर्म। ट्रॉपिकल स्टॉर्म में जो ट्रॉपिकल जो साइकिल होती है उसकी आइज डेवलप हो जाती है और लो प्रेशर के अराउंड विंड्स का मूवमेंट होने लगता है, स्टॉर्म जनरेट हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा क्यूमुलोनिम्बस जो क्लाउड होते हैं वो जनरेट हो जाते हैं और लेटेंट हीट ऑफ इवेपोरेशन भी बहुत ज़्यादा होने लगती है ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स में। फिर फोर्थ स्टेज में tropical cyclone यानी full fledge tropical cyclone generate हो जाता है और लो एरिया के अराउंड बहुत ही फास्ट स्पीड से यानी कि थर्टी आप देखोगे एक सौ उन्नीस किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से भी विंड्स का मूवमेंट होने लगती है और इसकी जो डायमीटर होती है वो 250 से 300 किलोमीटर के एरिया में जो tropical cyclone जनरेट हो जाता है और बहुत ज़्यादा क्लाउड यहाँ पे जनरेट हो जाता है। तो फोर्थ फोर स्टेजेज होते हैं tropical cyclone के विकास के लिए, इसको आप मेंशन कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों यहाँ पे development आपको पता चल गया कि फोर स्टेज में development होती है। अब तीसरा जो पार्ट है characteristic ऑफ tropical cyclone, इसमें भी एक आप इमेज बना सकते हो, इससे बेटर ही इमेज बना सकते हो। यहाँ पे मैं दर्शाने की कोशिश किया हूँ कि जो tropical cyclone होती है उसकी एक आइज होती है। देखो आइज होती है मिडिल में, ये आइज में जो होती है काम एरिया होती है और क्लियर स्काई होती है, यहाँ पे रेनफॉल नहीं होती है। और आइज के साइड में यहाँ पे आइस वॉल होते हैं और आइस वॉल में बहुत ज़्यादा इंटेंस यहाँ पे बारिश होती है, रेनफॉल होते हैं। और यहाँ पे एयर क्या करती है, अपलिफ्ट होती है, यानी कि ऊपर उठती है, राइज होती है और इधर की ओर फैल जाती है और लेटेंट हीट ऑफ एवेपोरेशन यहाँ पे होती है और एयर का मूवमेंट सर्कुलर होने लगता है। और सर्कुलर मूवमेंट यदि नदर्न हेमिस्फीयर में बोले तो एंटी क्लॉकवाइज होता है और सदर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज होता है, एज पर फेरल लॉ या कोरियोलिस फोर्स। ठीक है, तो ऐसा एक इमेज बना सकते हो। कैरेक्टरिस्टिक में क्या क्या देंगे, जैसे हाई टेम्परेचर होती है उस एरिया में जहाँ पर tropical cyclone होता है और लो प्रेशर जनरेट होता है, ये है एक कैरेक्टरिस्टिक। और जो सर्कुलर मूवमेंट होता है विंड्स का, ये भी कैरेक्टरिस्टिक है। हाई रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है, उसके एयर में बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी होती है और क्लाउड्स जो होते हैं tropical cyclone में वो क्यूमुलोनिम्बस होते हैं और क्यूमुलोनिम्बस यानी बहुत ज़्यादा ऊंचाई तक होते हैं और बहुत गहरे होते हैं क्लाउड का फॉर्मेशन, ये भी कैरेक्टरिस्टिक है। फिर एक आइज होता है, आइज में कॉम या सबसाइडिंग एयर होते हैं, आइज वाल होता है, वहाँ पे एयर एसेंट होते हैं, ऊपर उठते हैं और ग्रेट हाइट तक जाते हैं, ट्रोपोपॉज तक जाते हैं आइज वाल में। फिर हाई प्रेसिपिटेशन होता है, आइस वॉल के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा होता है और आइस वॉल से जैसे जैसे दूर जाएंगे प्रेसिपिटेशन आपका घटता जाएगा, लेकिन आइस पे प्रेसिपिटेशन नहीं होगा, ये भी एक कैरेक्टरिस्टिक है। फिर मूवमेंट होती है दोस्तों, साइक्लोन रोटेट करता है आइस के अराउंड और ये नॉर्थ ईस्ट की ओर बढ़ता है। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में देखें तो ईस्ट से।
नॉर्थ सॉरी यहाँ से ईस्ट से नॉर्थ वेस्ट बढ़ता है। जैसे मान लो बे ऑफ बंगाल में यदि जनरेट होता है तो इंडिया की साइड आता है, तो आप देखते हो इंडिया में सबसे पहले उड़ीसा साइड आएगा, सबसे मान लो चेन्नई साइड जाएगा, चेन्नई से ऊपर आता है कभी कभी उड़ीसा साइड, उड़ीसा से फिर आपको बे ऑफ हाँ वेस्ट बंगाल में पहुंच जाता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन में मूव करता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। और यहाँ पे मूवमेंट अभी देख लिए, ये सारे कैरेक्टरिस्टिक हैं tropical cyclone का, और बहुत ज़्यादा हाईली डिस्ट्रक्टिव होता है tropical cyclone, इसको भी आप मेंशन कर सकते हैं कैरेक्टरिस्टिक में। और एक कंटिनेंट पे जब पहुंचती है तो प्रेसिपिटेशन वहाँ पे धीमे धीमे कम होने लगता है और लेटेंट हीट ऑफ एवेपोरेशन जो होती है कम होती है, क्योंकि मॉइस्चर उसको नहीं मिल पाता है जब कंटिनेंट पहुंचती है, और स्टॉर्म धीमे धीमे कम हो जाता है या डेड हो जाता है जब कोस्ट लाइन पे पहुंचती है तो। ठीक है, तो ये सारे दोस्तों कैरेक्टरिस्टिक हैं tropical cyclone के। तो यहाँ पे क्वेश्चन में हम लोग तीनों पार्ट को अच्छे से स्टडी कर लिया। तो इस क्वेश्चन में बस इतना ही दोस्तों। I hope यहाँ पे आपको जो tropical cyclone के बारे में कुछ यहाँ पे नया सीखने को मिला होगा, और आप इस वीडियो को देखने के बाद आप इस क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओगे, ऐसा मैं आशा करता हूँ। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ। Thank you.